एक और कोरोना संक्रमण के चलते पूरे देश में लॉकडाउन है, वहीं दूसरी ओर लॉकडाउन की आड़ में कालाबाजारी के मामले लगातार बढ़ रहे हैं। ताजा मामला पाली का है, जहां जिला पुलिस अधीक्षक के निर्देशन में सिरियारी पुलिस ने कार्रवाई करते हुए दो दुकानों पर छापेमारी कर करीब डेढ़ लाख रुपए के तंबाकू के उत्पाद बरामद किए। इसके अलावा पुलिस ने धनला निवासी मोहनलाल मीणा की दुकान पर भी दबिश दी, जहां पर पिचानवे किलो विस्फोटक सामग्री बरामद की गई। फिलहाल पुलिस पूरे मामले की जांच पड़ताल में जुटी है।